rani chidiya अपने घर में अपने बच्चों को समझाते हुए कह रही थी।
बच्चों, मैंने आपको उड़ना तो सिखा दिया है और दाना लाना भी, इसीलिए आज आप दोनों दाना लेने जाएंगे, अपने लिए और मेरे लिए भी। ठीक है मम्मा, आज हम दोनों जाएंगे दाना लेने, बहुत मज़ा आएगा। ठीक है मम्मा, मगर आप लाली से कहें कि वो मुझे रास्ते में तंग ना करे। नहीं मम्मा, मैं तो भाई को बिल्कुल तंग नहीं करती, बल्कि भाई तो खुद मुझसे लड़ता है।
rani chidiya अपने बच्चों की बात सुनकर मुस्कुरा देती है और कहती है।
बच्चों, ये सब बातें तो अपनी जगह, मगर मैं आपको एक बात समझाना चाहती हूँ कि जब कभी भी किसी को मुसीबत में देखो तो उसकी मदद ज़रूर करना, क्योंकि आप किसी की मदद करते हो तो ऊपर वाला भी मुश्किल वक्त में आपकी मदद ज़रूर करेगा। ठीक है मम्मा, हम आपकी बात को हमेशा याद रखेंगे।
इसके बाद लाली और गुगू दोनों घर से निकल जाते हैं। उड़ते हुए वो दोनों जंगल के बीच में पहुंच जाते हैं और एक दरख्त पर बैठ जाते हैं।
कुकू भैया, हम घर से निकल तो आए हैं, मगर हमें ये नहीं पता कि हमें किस तरफ जाना है। हाँ लाली, तुम ठीक कह रही हो, अगर हम जंगल में और आगे गए तो वहाँ पर खतरा भी तो हो सकता है। मगर कुकू भैया, मम्मा ने तो कहा था कि जब तक आप किसी के साथ बुरा नहीं करते तो आपके साथ भी बुरा नहीं होता।
इसके बाद वो दोनों भाई बहन जंगल में थोड़ा आगे जाते हैं तो उन्हें कुछ दूर पानी के बाहर जमीन पर तड़पती हुई एक मछली दिखाई देती है।
दोस्तों, आप मेरी वीडियोस को लाइक नहीं करते, जिससे मुझे बहुत दुख होता है। मैं इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियोस बनाती हूँ। प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। गुगू भैया, पता नहीं कैसे ये बेचारी मछली पानी से बाहर आ गई। हमें इसकी मदद करनी चाहिए और उसे दोबारा पानी में डालना चाहिए। हाँ लाली, तुम ठीक कह रही हो, अगर हमने इस बेचारी को पानी में नहीं डाला तो यहाँ पर ही ये मर जाएगी।
इसके बाद वो दोनों उस गोल्डन मछली को पानी में डाल देते हैं, मगर पानी में डालते ही वो मछली उनसे बोलने लगती है।
कुकू और लाली, तुम दोनों बहुत अच्छे बच्चे हो। तुम दोनों ने मेरी मदद की, इसलिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के बाद तुम दोनों मुझे अपना दोस्त समझना और किसी भी मुसीबत में हो तो मुझे आवाज़ देना, मैं तुम्हारी मदद के लिए पहुंच जाऊंगी।
गुग्गू और लाली मछली को बोलता देखकर बहुत हैरान हो जाते हैं।
शुक्रिया की कोई बात नहीं प्यारी मछली, और आज के बाद तुम हमारे दोस्त हो।
वो कुछ दूर आगे चलते हैं तो इन्हें जमीन पर गिरे हुए कुछ अंगूर दिखाई देते हैं।
लाली, ये अंगूर तो बहुत मज़ेदार लग रहे हैं, हम कुछ अंगूर ये खाते हैं और कुछ मम्मा के लिए ले चलते हैं। मगर भैया, ये अंगूर किसी शिकारी का फेंका हुआ दाना भी तो हो सकता है, कहीं ऐसा ना हो कि हम दोनों जाल में फंस जाएं। मगर लाली, मुझे तो कोई भी शिकारी और उसका फेंका हुआ जाल नजर नहीं आ रहा, तुम खामखा ही वहम कर रही हो। ठीक है भैया, अगर ऐसी बात है तो हम दोनों ये अंगूर खा लेते हैं।
और फिर इसके बाद वो दोनों भाई बहन अंगूर खाने लगते हैं। मगर वो ही हुआ जिसका डर था, अचानक ही उनके ऊपर एक जाल आ गिरता है। जाल को देखकर वो दोनों भाई बहन बहुत परेशान हो जाते हैं।
अरे कुकू भैया, ये क्या हो गया? हम दोनों तो जाल में फंस गए, अब हम दोनों यहाँ से कैसे निकलेंगे?
वहाँ से कबूतर गुजर रहा था और उड़ते हुए उसकी नजर रानी के बच्चों पर पड़ती है। कबूतर को देखकर लाली और गुग्गू बहुत खुश हो जाते हैं। बच्चों, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो और तुम दोनों इस जाल में कैसे फंस गए?
कबूतर अंकल, हम दोनों तो दाना लेने आए थे, हमें पता नहीं था कि यहाँ पर शिकारी का जाल बिछाया हुआ है और हम दोनों बेखबरी में इसमें फंस गए।
अच्छा बच्चों, कोई बात नहीं, तुम दोनों परेशान मत हो, मैं तुम लोगों को यहाँ से निकालने की कोशिश करता हूँ। फिर इसके बाद कबूतर उस जाल को काटने की कोशिश करता है, मगर अचानक ही वहां पर एक खतरनाक चील आ जाती है, जिसे देखकर वो तीनों ही डर जाते हैं।
अरे वाह भाई वाह, आज तो मजे ही हो गए मेरे, एक साथ तीन तीन शिकार खाने को मिलेंगे मुझे, वो भी बिना मेहनत किए।
दुष्ट चील, छोड़ दे इन बच्चों को, और खाना है तो मुझे खा ले, मगर इन बच्चों को छोड़ दे।
नहीं नहीं कबूतर अंकल, आप तो आजाद हैं, आप हमारी वजह से अपनी कुर्बानी मत दें, आप यहाँ से उड़ जाएं। तुम तीनों फिक्र मत करो, कोई भी नहीं बचेगा, मैं तुम तीनों को ही खा लूंगी।
उसके बाद वो चील उन तीनों को एक पेड़ से बांध देती है।
गुगू भैया, हम तो बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गए, तुम्हें वो गोल्डन मछली याद है ना? हम क्यों ना उसको अपनी मदद के लिए बुला लें। कर लो जितनी बातें करनी है, क्योंकि तुम्हारा आखिरी वक्त आ चुका है। गोल्डन मछली, कहाँ हो तुम दोस्त?
गोल्डन मछली कहाँ हो तुम दोस्त?
जल्दी से आ जाओ, हमें तुम्हारी जरूरत है।
जल्दी जल्दी से आ जाओ, हमें तुम्हारी जरूरत है। और इतने में रोशनी सी चमकती है और वो गोल्डन मछली वहां पर आ जाती है।
दुष्ट चील, तुमने इन मासूम बच्चों को पकड़ के अच्छा नहीं किया, अब तुम्हें इसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी।
गोल्डन फिश के इतना कहते ही वहां पर रोशनी सी चमकती है और वो दुष्ट चील रस्सियों में बंध जाती है।
दोस्तों, तुम दोनों बिल्कुल परेशान मत हो, मैं तुम्हें अभी आज़ाद कर देती हूँ। कभी भी किसी की नेकी रायगा नहीं जाती। तुमने मेरी मदद की थी तो मैं तुम्हारी मदद के लिए कैसे ना आती।
और अचानक फिर से रोशनी सी चमकती है और वो दोनों अपने घर पहुंच जाते हैं और उन दोनों के साथ साथ वहां पर बहुत से फल भी आ जाते हैं। रानी उन दोनों को यूं देखकर बहुत हैरान हो जाती है।
बच्चों, ये सब क्या है?
फिर इसके बाद लाली अपनी मम्मा को सब कुछ बता देती है।
ऊपर वाले का लाख लाख शुक्र है कि तुम दोनों ठीक ठाक वापस आ गए। देखा बेटा, ये सब तुम्हारी नेकी की वजह से हुआ। तुमने उस मुसीबत में फंसी मछली की मदद की तो तुम्हारे साथ भी कुछ बुरा नहीं हुआ। हाँ मम्मा, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। हम हमेशा दूसरों की मदद करेंगे और अच्छे पक्षी बनकर रहेंगे। शाबाश मेरे प्यारे बच्चों, मुझे तुमसे यही उम्मीद है।